Students, welcome to my channel Ravi Physics Vidya and my offline coaching center Vidya Education iitjee NEET Foundation Path for the Best. तो प्रेजेंटली हम लोग इलेवेंथ PHYSICS SERIES डिस्कस कर रहे हैं और इसके पहले जो क्लिप में मैंने क्या डिस्कस किया था, relative motion in the one dimension, but right now will discuss relative motion in the plane. और देखिए इसमें बेसिक कोई बिग डिफरेंस नहीं है। Relative motion in the one dimension वो आपको उसमें दोनों पार्टिकल का जो वेलोसिटी जो होता है एक ही लाइन के अलॉन्ग होता है, मतलब दोनों वेलोसिटी के बीच का एंगल थीटा या तो जीरो डिग्री या तो वन एटी डिग्री, लेकिन यहाँ पर जो होता है आपका डिफरेंट होता है। जैसे मैंने एक सिचुएशन दिखाया है आपको, जैसे ये आप देखिए डायग्राम में अपन डिस्कस करें relative motion into the plane दिख रहा है, ये प्लेन में है, ये ए की वेलोसिटी इधर इस डायरेक्शन में है, बी की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है। वन डायमेंशनल में क्या होगा, थीटा या तो जीरो डिग्री होगा या तो वन एटी डिग्री होगा, लेकिन यहाँ पर थीटा आपका जीरो या वन एटी से अदर एंगल होता है, because we are discussing relative motion in the plane here. और बाकी कॉन्सेप्ट वही है, मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि मैथमेटिकली रिलेटिव वेलोसिटी होता क्या है। Tell me please, vector difference होता है। अगर जैसे मैं बोलूँ velocity of the A with respect to B, तो एक्चुअली ये क्या होगा, V A minus V B होगा, ठीक है। और इसका मतलब अगर मॉड लेते हैं तो under root V A square plus V B square minus two V A V B cos theta, root के अंदर में लेंगे। और दूसरी बात ऑलरेडी मैंने एक बताया है कि अगर हम लोग बात करें इसका जो velocity of the A with respect to B, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, बी को किसमें लेंगे, रेस्ट में जूम करेंगे और उसके हिसाब से ए के वेलोसिटी को मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है इसमें, है ना। और इसमें आपको जैसे कि कुछ हमारे रिलेटिव वेलोसिटीज का यूज होता है, जैसे आपको टू पार्टिकल्स का जो कोलिजन होता है, जैसे ये four particles to be the collide, तो इसमें दो पार्टिकल्स हैं और दोनों पार्टिकल डिफरेंट डिफरेंट मतलब उनका वेलोसिटीज है, तो क्या कंडीशन होगा कि वो कोलाइड करेंगे, तो उसमें क्या होगा, रिलेटिव वेलोसिटी जो होगा, मतलब velocity of the one particle with respect to another particle, उसका जो डायरेक्शन होगा वो दोनों पार्टिकल के लाइन ज्वाइनिंग के अलोंग होना चाहिए, ठीक है। Their combined relative displacement becomes zero, आ रही बात समझ में, तो ये चीज होना चाहिए। उसके बाद आपको और भी इसमें कंडीशंस हैं, जैसे their combined vertical velocities will be same, relative velocity मतलब दोनों का जो रिलेटिव वर्टिकल वेलोसिटी जो होना चाहिए वो जीरो होना चाहिए। दे आर प्रोजेक्टेड, हाँ, लेकिन इसमें कंडीशन है कि अगर ये किस कंडीशंस में, जब आपको उनका जो दोनों का जो प्रोजेक्शन होगा वो मतलब सेम लेवल से होना चाहिए। और तीसरी बात है कि इसमें their combined motions be converted into one dimensional motion. मैं पहले ही बताया था कि अगर एक बॉडी किस कंडीशंस में, आपको ध्यान देना है कि अगर दोनों पार्टिकल की वेलोसिटी प्लेन में है, डिफरेंट एंगल पर है, थीटा जीरो और वन एटी नहीं है, तो रिलेटिव वेलोसिटी दोनों पार्टिकल के लाइन ज्वाइनिंग के अलोंग होना चाहिए। एक और ये कॉन्सेप्ट है रिलेटिव Path of a projectile with respect to another projectile. मान लीजिए कि आपको दो प्रोजेक्टाइल्स हैं और वो आपको ग्राउंड से दोनों को प्रोजेक्टेड किया गया है और डिफरेंट स्पीड्स है, you one है थीटा वन है, you to theta two है, ठीक है। तो अब ये अगर डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन है, अगर आपका U one cos theta one is equal to U two cos theta two होता है तो रिलेटिव पाथ जो होगा आपका वर्टिकल होगा, क्योंकि उनको हॉरिजॉन्टल जो वेलोसिटी आपका फील नहीं आएगी, क्योंकि दोनों का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या है, सेम है। उसी तरह से आपका ये कंडीशन है, अगर आपका U one sine theta one और U two sine theta two अगर सेम होता है तो रिलेटिव पाथ जो होगा आपका हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल कंपोनेंट की आपकी फील नहीं आएगी, राइट। तो ये हमारा रिलेटिव का रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट है। अब जैसे एक और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है चेंज ऑफ द फ्रेम। जैसे velocity of the A with respect to B plus velocity of the B with respect to C, तो ये बी वाला क्या होगा, ओवरलैप हो जाएगा और बन जाएगा velocity of A with respect to C. जैसे बोट रिवर प्रॉब्लम हो गया, रेन ड्रॉप प्रॉब्लम्स होते हैं, रेन मैन प्रॉब्लम्स, वो सब में ये चेंज ऑफ फ्रेम ही होता है, डिफरेंट डिफरेंट। जैसे V R M plus V M G is equal to V R G, तो वी आर एम क्या होगा यहाँ पर, velocity of the rain with respect to man, V M G क्या है, velocity of the man with respect to ground, and V R G क्या है, velocity of the rain with V R G, velocity of the rain with respect to ground, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट हो गया। उसी तरीके से आप ऐसे ले सकते हैं velocity of the boat with respect to river plus velocity of the river with respect to ground. तो बोलो आप लोग क्या होगा, तो velocity of the boat with respect to ground. और वी बी आर और वी आर जी के बीच का आपको एंगल देखना होगा, जो भी निकालना होगा तो ये यहाँ पर वेक्टर कैलकुलेशंस करना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं बात करूं इसमें वी आर एम का, तो वी आर एम क्या है, V R minus V M, मतलब relative velocity, under root V R M square plus V M square minus two V R M V M cos theta, right. तो ये कॉन्सेप्ट्स है। जैसे हम लोग ये रेन मैन प्रॉब्लम्स का देखते हैं, तो रेन मैन प्रॉब्लम्स में क्या है आपको, जैसे कि ये देखिए आदमी रेस्ट में है तो उसको रेन वर्टिकल दिख रहा है, लेकिन जब वो दौड़ना चालू करेगा तो उसको इंक्लाइन दिखेगा। तो मतलब ये क्या है, velocity of the rain with respect to man है। तो दिस इज द जस्ट आपका रिलेटिव वेलोसिटी हुआ, वी आर एम हुआ, and it is vector mod of V R minus V M, अगर उसका मॉड लेते हैं और आप देख रहे हैं कि, अ, रिलेटिव रेन की वेलोसिटी क्या है, डाउनवर्ड है और मैन की वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल है, तो एंगल कितना हुआ 90 डिग्री। तो टोटल वेलोसिटी रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगा, under root V R square plus V M square. और अगर हम इसका वेक्टोरियल फॉर्म लिखें तो vector V R minus V M, right, तो V R minus J cap and minus V M I cap, ठीक है। और एक, uh, हम लोग डिफरेंट केस डिस्कस कर सकते हैं। Rain is already falling inclined way, मतलब जैसे ये तिरछा है, वर्टिकल से थीटा एंगल बना रहा है, इसका डाउनवर्ड कंपोनेंट वी आर है, ठीक है, मतलब ये माइनस जे में भी है और आई में भी है।
और अब अगर आदमी एक उसी डायरेक्ट आई डायरेक्शंस में दौड़ना चला चालू करे और अगर मैन की वेलोसिटी और वो रे, ये जो रेन दिख रहा है उसकी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अगर सेम हो जाए तो उसको सिर्फ ये वर्टिकल कंपोनेंट वाली फील आएगी। ठीक है, यहाँ पर आपको लिखा हुआ है observer is moving horizontally with speed V M, he finds that rain is falling vertically. तो ये मतलब किस कंडीशन में we have to find the मतलब condition, you know for what condition he will feel the rain will be falling vertically right. तो ये कॉन्सेप्ट डिस्कस करना होगा। तो इसके लिए हम लोग कुछ मैथमेटिकल ट्रीटमेंट करेंगे। जैसे आप देख लीजिए ये आपका रेन का वेलोसिटी वी आर है, इसका कंपोनेंट है horizontal V R sine theta और ये वी आर कॉस थीटा और मैन की वेलोसिटी वी एम। तो मैंने ऑलरेडी बोला कि अगर वी एम और वी आर साइन थीटा अगर सेम होता है तो आपका क्या होगा, वो सिर्फ ये V R cos theta feel आएगा। तो देखिए कंडीशंस, रिक्वायर्ड कंडीशंस क्या होगा, V R sine theta is equal to V A, sine theta is equal to V M by V R, और रिलेटिव वेलोसिटी जो होगा उसको सिर्फ वी आर कॉस थीटा दिखेगा। तो V R is equal to under root V R under bracket one minus sine square theta, तो is equal to V R one minus and sine theta is equal to how much here, V M by V R. तो sine theta square cos theta को क्या लिख सकते हैं, one minus sine theta square का रूट। तो we put the value V M square V R square and, uh, solve करते हैं इसको, तो वी आर नीचे में आ रहा है यहाँ पर, तो ये आपका आउट ऑफ रूट जाएगा तो वी आर हो जाएगा, that will be cancel here and that will be V R square minus V M square. तो देख रहे हैं आप कि एक्चुअली ये बस इसमें डिफरेंस क्या है कि रिलेटिव वेलोसिटी जो है वो डिफरेंट एंगल पर है, it is not zero degree and hundred eighty degree, ठीक है। और आपको ये जो हमारा भी क्लिप, अ, फिनिश हो रहा है और आप ये Diwali वैकेशन के बाद हमारा जो बहुत, अ, Crash Course जो ट्वेल्थ के लिए CBSE/Gseb का Crash Course लॉन्च हो रहा है, उसमें आपका one to one solving होगा, NCERT का फुली रिवीजन होगा, जबरदस्त तरीके से रिवीजन कराया जाएगा और उसमें हाई स्कोर लाने का हम लोग प्रयास करेंगे कि हर बच्चों का बहुत अच्छा स्कोर हो जाए। Thank you, okay.